तो साथियों, इस वीडियो में हम चार टॉप एफएमसीजी कंपनीज के क्वार्टरली रिजल्ट को डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ ये भी डिस्कस करेंगे कि किस कंपनी में हमें इन्वेस्टमेंट के मौके ढूंढने चाहिए, किस कंपनी के रिजल्ट काफ़ी अच्छे आए हैं, किस कंपनी के रिजल्ट जो है थोड़े से मैनिपुलेटिव हैं। तो सारी चर्चा जो है हम यहाँ पर डिटेल में करने वाले हैं। वो चार एफएमसीजी कंपनी कौन सी है, तो उसमें से टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट लिमिटेड है, एचयूएल है और नेस्ले है और यहाँ पे आपका जो है आईटीसी, जो कि सबका फेवरेट और मेन एक्सपर्ट यहाँ पे स्टॉक है ये। अभी फिलहाल डाबर और मारिको के रिजल्ट आउट नहीं हुए हैं, तो इन दोनों के जब रिजल्ट आ जाएंगे तो दोनों को ही एक साथ मैं अपने वीडियो में कवर करने की कोशिश करूंगा। सबसे पहले हम यहाँ पे बात कर लेते हैं टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट लिमिटेड के। तो रेवेन्यू की अगर हम बात करें तो वाई ओ वाई बेसिस में आप देखेंगे 11% की ग्रोथ है। यहाँ पे इनके जो रेवेन्यू थे पिछले साल सेम क्वार्टर में 3000 करोड़ रुपए के थे, वहां से बढ़ करके तीन हज़ार तीन सौ तिरसठ करोड़ रुपए हो गए हैं। कंपनी के अगर हम मार्जिन की बात करें तो आप मार्जिन देख सकते हैं 13.9% से डिक्लाइन होकर के वाई ओ वाई बेसिस पर 13% के कंपनी के मार्जिन है। तो मार्जिन के फ्रंट पर डिक्लाइन होना अच्छी चीज़ नहीं है। और उसके बाद अगर हम यहाँ पे प्रॉफिट की बात करें तो आप देखेंगे 261 करोड़ रुपीस से प्रॉफिट बढ़ करके 355 करोड़ रुपीस हो चुके हैं, यानी प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में 36% की ग्रोथ है। अब ये देखिए, ये नॉर्मल से नंबर भी अगर कोई पढ़ेगा तो उसको लगेगा कि वाह ये तो बहुत अच्छी चीज़ है, 36% के यहाँ पे ग्रोथ हो चुके हैं। लेकिन सवाल ये आता है कि प्रॉफिट निकल के कहाँ से आता है? रेवेन्यू से। जब आपका रेवेन्यू ही 36% से नहीं ग्रो हुआ है और ऊपर से आपके एबिटा डिक्लाइन कर गए तो प्रॉफिट कैसे 36% से यहाँ पे ग्रो कर गया है? तो उसका जो मेन रीजन है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं, एक्सेप्शनल आइटम्स। पिछले साल सेम क्वार्टर में जो एक्सेप्शनल आइटम्स थे वो 16 करोड़ के लॉस में थे और इस बार आप देख सकते हैं 111 करोड़ रुपए का नेट इनकम इनको जो है एक्सेप्शनल आइटम से मिला है। हालांकि बाद में कंपनी ने यहाँ पे इसको जो है तो डिफाइन भी किया कि ये एक्सेप्शनल आइटम्स आए कहाँ से हैं। वो इनका ये कहना है कि टाटा कॉफ़ी का जो इनका कुछ लैंड वगैरह के सेल किए थे उससे कंपनी की जो इनकम ये 111 करोड़ रुपए आई है, उसकी वजह से ये प्रॉफिट में इतनी ज़्यादा आपको ग्रोथ देखने को मिली है। अदरवाइज अगर ये 111 करोड़ रुपए इनके नेट प्रॉफिट में से निकाल दिए जाते तो शायद इनका नेट प्रॉफिट 250 करोड़ के भी नीचे आपको देखने को मिलता और यहाँ पे जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की ग्रोथ है वो नेगेटिव में देखने को मिल जाती। अब देख लेते हैं कि मार्केट क्या एक्सपेक्ट कर रहा था। मार्केट 270 करोड़ रुपए के प्रॉफिट एक्सपेक्ट कर रहा था, निकल के आया यहाँ पे 328 करोड़ रुपए के नेट प्रॉफिट। हालांकि ये स्टैंड अलोन नंबर है, जो 355 करोड़ रुपए के मैंने नेट प्रॉफिट दिखाए थे वो थे कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट। अब ऐसे अगर देखा जाए तो इसने मार्केट के एस्टिमेट्स को तो बहुत बुरी तरह से बीट कर दिया है और इसका जो रिएक्शन है वो स्टॉक प्राइस में भी दिखना चाहिए था। लेकिन आप यहाँ पे अगर देखेंगे स्टॉक प्राइस में तो एज सच कोई यहाँ पे खास रिएक्शन नहीं देखने को मिला। स्टॉक जो है तो ऑलमोस्ट फ्लैट ही ट्रेड कर रहा था, ऑल दो बाद में पूरे मार्केट में हमें एक प्रॉफिट बुकिंग देखने की देखने को मिली, जिसकी वजह से इस स्टॉक में भी लगभग वन परसेंटेज की गिरावट देखने को मिली।
टेक्निकली अगर हम बात करें तो ये स्टॉक अपने इस सपोर्ट लाइन पर कई बार सपोर्ट लिया है। आप देख सकते हैं ये ट्रेंड लाइन जो है एक सपोर्ट की तरह इस स्टॉक के लिए कार्य कर रही है और ये जो है अपर साइड में आपको एक रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा, यानी कि स्टॉक जो है कुछ इस तरीके से इस चैनल में मूव कर रहा है। करंट मार्केट प्राइस की अगर बात करें तो 67 का यहाँ पे इस स्टॉक का पी चल रहा है और यहाँ पर मुझे लगता है कि आगे आने वाले समय में अगर वॉलेटिलिटी में आपको ये स्टॉक 700 के आसपास मिले तो इसमें आप एंट्री ले सकते हैं फॉर द लॉन्ग टर्म. अब ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि अगर निफ्टी 50 की भी बात करें तो ये मार्केट जो है अभी यहाँ पे आपको फिर से 17,500 के ऊपर ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है। दो फेड रेट, फेड रेट के दो बार आपको हाइक देखने को मिल सकते हैं नवंबर और दिसंबर में, और उस टाइम पर आपको मार्केट में जो है तो एक अच्छी volatility up side down side दोनों साइड में भी देखने को मिल सकती है। तो जब मार्केट गिरावट में आए तो वहाँ पे आपको अच्छे अच्छे स्टॉक और ज़्यादा डिस्काउंट में देखने को मिल सकते हैं और वो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी होती है उस स्टॉक में एंट्री करने के। तो अब बात कर लेते हैं हम यहाँ पर कंपनी hindustan unilever के बारे में। इस कंपनी के भी क्वार्टरली रिजल्ट आउट हो चुके हैं। वाई ओ वाई बेसिस पर अगर आप देखेंगे तो तेरह हज़ार करोड़ रुपए से कंपनी के रेवेन्यू जो है बढ़ करके पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए हो चुके हैं। तो यहाँ पे आपको 16% की ग्रोथ वाई ओ वाई बेसिस पर देखने को मिलेगी। मार्जिन की बात करें तो 25% से मार्जिन घट करके हो गए हैं 23%। और अगर कंपनी के हम नेट प्रॉफिट की बात करें तो वो 2100 करोड़ रुपीस से बढ़ करके हो गए हैं 2600 करोड़ रुपीस। तो यहाँ पर भी आपको 22% की ग्रोथ देखने को मिलेगी। अगेन क्वेश्चन यही राइज होता है कि यहाँ पे रेवेन्यू 16% से बढ़े हैं, मार्जिन डिक्लाइन हो गए हैं और उसके बावजूद यहाँ पर जो है तो हमें 22% की ग्रोथ इतनी ज़्यादा कैसे देखने को मिली, तो उसका रीज़न है यहाँ पर आप टैक्स देख सकते हैं। 26% का यहाँ पे टैक्स कंपनी ने पे किया था और यहाँ पे जो टैक्स का पेमेंट हुआ है इस बार वो हुआ है 18%, जिसकी वजह से यहाँ पे कंपनी के जो नेट प्रॉफिट हैं वो काफ़ी अच्छे तरीके से बढ़ गए हैं। अब बात कर लेते हैं कंपनी के क्वार्टरली परफॉर्मेंस की। तो यहाँ पे आप देखेंगे कंपनी के जो रेवेन्यू है वो लगभग साढ़े तीन परसेंटेज से यहाँ पे ग्रो कर गए हैं, चौदह हज़ार, साढ़े चौदह हज़ार करोड़ से बढ़ करके पंद्रह हज़ार करोड़। और यहाँ पे आप नेट प्रॉफिट देखेंगे तो नेट प्रॉफिट जो है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे लगभग बारह परसेंटेज के आसपास यहाँ पे कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो बढ़ा है। तो अगेन यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है, तीन परसेंटेज के रेवेन्यू और बारह परसेंटेज का नेट प्रॉफिट, वो मेन रीज़न जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं। Margin although quarter on quarter same है, लेकिन कंपनी में यहाँ पे जो टैक्स अभी तक देती आई है छब्बीस परसेंट, छब्बीस परसेंट, छब्बीस परसेंट, इस बार कंपनी का जो टैक्स रहा है वो अट्ठारह परसेंटेज निकल के आया है। ओवरऑल कंपनी के यहाँ पे नंबर काफ़ी बेहतरीन है। एफएमसीजी सेगमेंट में मार्केट लीडर है, बहुत ही शानदार कंपनी है। Nine out of the ten products में ये अपने जो सेगमेंट है उनमें हमें मार्केट लीडर देखने को मिलती है। घर में ऐसा मुझे नहीं लगता कोई भी ऐसा घर होगा जहाँ आपको एचयूएल के प्रोडक्ट ना देखने को मिले।
और यही रीज़न है कि ये स्टॉक जब आपको कुछ इन लेवल्स पर मिले, मैंने कई बार यहाँ पे वीडियो बनाया था, कई बार बोला था कि ये स्टॉक हो गए, आईटीसी हो गया, जब वो दो सौ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था, मैंने बोला था कि वहाँ पे देखिए खोने के लिए आपके पास कुछ भी नहीं है। तो ये सारे स्टॉक जो हैं इन सब लेवल्स पर जो है एक्यूमुलेट किए जाते हैं और अच्छे तरीके से इन सारे स्टॉक्स को इन लेवल्स पर एक्यूमुलेट किया जाता है। ऑल दो स्टॉक मार्केट की एफडी है ये, जहां आपको सेफ्टी के साथ ये स्टॉक जो है तो रिटर्न देता है। सपोर्ट की बात करें तो 2500 का यहाँ पे एक अच्छा सपोर्ट है। आप चाहें तो इस स्टॉक को कंटिन्यू एसआईपी के लिए भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन स्टॉक अगर आपको 2500 पर मिले तो छोटी क्वांटिटी में ऐड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। अदरवाइज यहाँ से अगर स्टॉक स्लिप होता है तो उसके बाद 2250 और 2000 के लेवल इस स्टॉक के लिए एक महत्वपूर्ण सपोर्ट बन जाएंगे। अब बात कर लेते हैं आईटीसी की। तो आईटीसी का यहाँ पे जो मार्केट एक्सपेक्टेशन है नेट प्रॉफिट का, वो था लगभग 4300 करोड़ रुपए का और कंपनी का नेट प्रॉफिट निकल के आया चार हजार चार सौ छाछठ करोड़ रुपीस का। इनफैक्ट कंपनी के रेवेन्यू, मार्जिन और पैट की बात करें तो रेवेन्यू और पैट जो है वो इन द लाइन देखने को मिले, लेकिन मार्जिन फ्रंट में इस कंपनी ने जो है मार्केट एस्टिमेट्स को बीट कर दिया है। अब एक बार कंपनी के नंबर देख लेते हैं। वाई ओ वाई बेसिस पर आप देखेंगे तेरह हजार करोड़ रुपीस से कंपनी के रेवेन्यू बढ़ करके हो गए हैं सत्रह हजार करोड़ रुपीस। मार्जिन छत्तीस परसेंटेज के थे और इस बार जो है मार्जिन निकल के आए हैं सैंतीस परसेंटेज और नेट प्रॉफिट अब आप देख सकते हैं रेवेन्यू कंपनी के बढ़ गए हैं, मार्जिन कंपनी के बढ़ गए हैं, तो प्रॉफिट और भी ज़्यादा आपको बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा और सैंतीस सौ करोड़ रुपीस से कंपनी के नेट प्रॉफिट बढ़ के हो गए हैं छियालीस सौ करोड़ रुपए। सिर्फ यही नहीं, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर आप देखेंगे अट्ठारह हजार करोड़ रुपीस से बढ़ के हो गए सत्रह हजार करोड़ रुपीस। मार्जिन अगेन आप देखेंगे कितना मैसिव जंप है, तैंतीस परसेंटेज से बढ़ के हो गए हैं सैंतीस परसेंटेज। और यहाँ पे नेट प्रॉफिट भी आपको भले चाहे रेवेन्यू घट गए हैं, लेकिन क्योंकि कंपनी के मार्जिन इंप्रूव हुए हैं तो यहाँ पे आपको नेट प्रॉफिट भी इंप्रूव होता हुआ देखने को मिल रहा है। दोस्तों ये वही कंपनी है जो कभी 15 के पी पर ट्रेड करती थी। आज की अगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इसका जो पी है ये लगभग 25 का पी जा चुका है। और उसका जो मेन रीज़न है वो मैंने बहुत पहले बताया था, मैंने वीडियो बनाया था, उसमें मैंने डिस्कस किया था कि आईटीसी क्यों नहीं भाग रहा है और कब भागेगा। उसका रीज़न है, आप देखिए पिछले तीन सालों में, दो सालों में आप देखेंगे कंपनी के रेवेन्यू कितने हैं, तेरह हज़ार करोड़ के आसपास, तेरह हज़ार करोड़ के आसपास, ग्यारह, दस, बारह, तेरह, ठीक है, चौदह हज़ार हुए, तेरह हज़ार, तेरह हज़ार। तो यहाँ पे कंपनी के जो रेवेन्यू थे वो उतनी सही तरीके से जो है बढ़ नहीं रहे थे। इनफैक्ट कंपनी के प्रॉफिट भी आप देखेंगे तो एक रेंज में वहीं पे फिक्स था। लेकिन अब यहाँ पे आप देखिए तेरह हज़ार से हो गए सत्रह हज़ार, सोलह हज़ार, अठारह हज़ार, सत्रह हज़ार, आने वाले टाइम में ये आपको उन्नीस हज़ार भी देखने को मिलेगा और प्रॉफिटेबिलिटी जो है यहाँ पे आपको फाइव थाउजेंड के भी लेवल देखने को मिल जाएंगे। और यही रीज़न है कि जब स्टॉक यहाँ पे 200 लास्ट टाइम जब ये स्टॉक यहाँ पे करेक्ट होके 214 के आसपास आया था, यहाँ पे बात कर रहा हूँ मैं, जब यहाँ पे 214 के आसपास आया था तब मैंने यहाँ पे आपको बोला था कि इस स्टॉक में अगर आप चाहें तो अभी एंट्री ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे एक मार्जिन ऑफ सेफ्टी मिलता है 200 के लेवल के आसपास। वहाँ पे एक मार्जिन ऑफ सेफ्टी था इस स्टॉक में, जहाँ पे आपके पास खोने के लिए कुछ नहीं था, क्योंकि कंपनी आगे आने वाले समय पर ग्रो ही करने वाली थी, जिस तरीके से कंपनी एक्विजिशन वगैरह कर रही थी, और प्लस फाइव परसेंटेज का डिविडेंड यील्ड उस समय पर था। और देखिए अगर आप यहाँ पे एंट्री लिए होते तो ये डिविडेंड जो है साल दर साल बढ़ते ही जाते हैं, तो पाँच परसेंट था, फिर बाद में छः परसेंट भी होता, आगे आने वाले दो तीन सालों में सात से आठ परसेंटेज भी हो जाते, और एक समय आता जब दस बारह परसेंटेज के भी डिविडेंड यील्ड आपके हो सकते थे इन द लॉन्ग रन. तो स्टॉक भले चाहे आपको रिटर्न नहीं देता, लेकिन आपको डिविडेंड के टर्म्स में जरूर पैसे आपको रिवॉर्ड में ये कंपनी अपने शेयर होल्डर्स को दे देती। फिलहाल अगर बात करें ऑल टाइम हाई के आसपास ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है, वहां पे एकदम इन्वेस्टमेंट करने की सलाह नहीं है, क्योंकि पी रेशियो की भी बात करें 25 से 24 की ओर जा चुका है, 25 की ओर जा चुका है, माफ कीजिएगा 15 से 25 की ओर। तो यहाँ पे अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो एक दो स्टॉक लेकर के एसआईपी वे में इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। अगर स्टॉक वापस करेक्ट होकर के 300 के लेवल पे आता है तो वहां पे आप जो है तो अपना इन्वेस्टमेंट धीरे-धीरे और इंक्रीज कर सकते हैं। ऑल दो यहाँ पे बजट का टाइम आने वाला है तो यहाँ पे एक बार फिर से कयास लगाए जा सकते हैं कि सिगरेट वगैरह में जहाँ से कंपनी का सबसे ज़्यादा रेवेन्यू आता है उसमें टैक्स वगैरह को इंक्रीज़ किया जाए, तो ऐसे नेगेटिव न्यूज़ के चलते इस स्टॉक में थोड़ा सा आपको एक फॉल देखने को मिल सकता है। तो मेरे हिसाब से ये दो तीन महीने जो है तो आप वेट कर सकते हैं, जहाँ पे स्टॉक हो सकता है कि अपने एक बार फिर से वैल्यू लेवल जो है 300, 270 इन लेवल्स पर आपको अट्रैक्टिव लेवल पर एक बार फिर से देखने को मिल जाए। अब बात करते हैं मोट स्टॉक की। नेस्ले इंडिया इस कंपनी के पास कई सारे प्रोडक्ट हैं। इनफैक्ट मुझे लगता है मोर देन 60 परसेंटेज प्रोडक्ट्स ऐसे हैं जिनमें यहाँ पे आपको मोट देखने को मिलता है। और यही रीज़न है कि एच यू एल की बात करें 64 का पी है, यहाँ पे 67 के पी टाटा कंज्यूमर के हैं, 25 का पी वहाँ पे आपको आईटीसी में देखने को मिलेगा। नेस्ले के पी की बात करें तो ये हमेशा सबसे ज़्यादा, अ, पी पर ट्रेड करने वाला स्टॉक है नेस्ले इंडिया, जो कि 83 का है। सेल्स की हम बात करते हैं तो वाई ओ वाई बेसिस पर 18 परसेंटेज की ग्रोथ है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर 14 परसेंटेज की ग्रोथ है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें 8 परसेंटेज की ग्रोथ वाई ओ वाई बेसिस पर, और ये लोअर बेस का यहाँ पे इसको एडवांटेज मिला है। पिछले क्वार्टर की मैं बात करूँ काफ़ी बुरे रिजल्ट आए थे कंपनी के, मुझे याद है, और उसकी वजह से इस स्टॉक में काफ़ी ज़्यादा डिक्लाइन भी देखने को मिला। तो यहाँ पे एक लोअर बेस का जो है तो आपको एडवांटेज देखने को मिल रहा है। थर्टी परसेंटेज की यहाँ पे नेट प्रॉफिट में ग्रोथ है। एबिटा मार्जिन की बात करें तो आप देखेंगे मार्जिन जो है तो यहाँ पे आपको पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में इंप्रूव होते हुए देखने को मिल रहे हैं। इक्कीस परसेंटेज से बढ़ के बाईस परसेंटेज के हो गए हैं। और यहाँ पे अगर आप पिछले साल सेम क्वार्टर की बात करेंगे तो वहाँ पे मार्जिन और भी ज़्यादा बेटर थे, लेकिन पिछले साल की बात ही अलग है। उस समय पर क्या है, इन्फ्लेशनरी प्रेशर वगैरह नहीं थे, काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे जो रॉ मटेरियल प्राइसेस थे वो उतने ज़्यादा महंगे नहीं थे जितने कि अब हो चुके हैं। और कंपनी के अगर रिजल्ट की बात करें तो मार्केट को काफ़ी ज़्यादा पसंद आए हैं। कंपनी यहाँ पे स्टॉक प्राइस जो है तो बीस हज़ार के नीचे भी ट्रेड कर रहा था, लेकिन रिजल्ट आने के बाद इस स्टॉक में हमें एक अच्छी तेज़ी देखने को मिली और शेयर होल्डर ने यहाँ पे इस कंपनी के रिजल्ट को जो है वो चीयर किया है। स्टॉक की बात करें तो ये भी एक आपको बहुत सेफ्टी के साथ जो है तो रिटर्न देता है। ऑल दो पॉकेट फ्रेंडली नहीं है, क्योंकि एक स्टॉक की प्राइस आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा है, बीस हज़ार रुपये। तो यहाँ पे लेकिन फिर भी जिनके लिए ये स्टॉक फ्रेंडली है उनके लिए मैं बता देना चाहता हूँ, ऑल टाइम हाई पर ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है, लेकिन अगर आपको करेक्शन में ये अट्ठारह हज़ार के लेवल पर मिले जहाँ पे इसका एक अच्छा सपोर्ट है, तो आप यहाँ पे इस स्टॉक को ऐड कर सकते हैं। और फर्दर जो इसका एक अल्टीमेट सपोर्ट लेवल है वो यहाँ पे आपको सोलह हज़ार के लेवल पर देखने को मिलेगा। ऑल एंड ऑल अगर मैं अपने पर्सनल ओपिनियन की बात करूं तो सबसे बेस्ट यहाँ पे रिजल्ट आए हैं अभी तक के आईटीसी के। कंपनी ने अपने मार्जिन को भी इंप्रूव किया है और वहाँ पे हमें प्रॉफिटेबिलिटी भी काफ़ी अच्छे तरीके से इंप्रूव होते हुए देखने को मिल रही है। रेवेन्यू में भी काफ़ी अच्छा ग्रोथ हमें देखने को मिल रहा है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो एचयूएल के नंबर काफ़ी अच्छे हैं। ऑल्दो नेस्ले में आपको ग्रोथ काफ़ी अच्छी देखने को मिली, लेकिन वहाँ पे एक लोअर बेस का एडवांटेज है, क्योंकि पिछली बार जो है कंपनी के रिजल्ट जो थे तो वो पुअर थे, नंबर बिलो द जो है तो हमें एस्टिमेट्स देखने को मिले थे, उसकी वजह से यहाँ पे इस बार नंबर में जंप आपको ज़्यादा देखने को मिल रहा है। अदरवाइज यहाँ पे एचयूएल में काफ़ी अच्छे हमें नंबर देखने को मिले, रेवेन्यू काफ़ी अच्छे तरीके से हर बेसिस पर यहाँ पे ग्रो हुए हैं, क्वार्टर ऑन क्वार्टर और वाई ओ वाई बेसिस पर भी। और कंपनी के अगर वॉल्यूम ग्रोथ की बात करें तो वहां पे भी हमें अच्छा ग्रोथ देखने को मिला है फोर परसेंटेज का। Other than that volume growth की जहां पे बात हो रही है तो वहां पे अगर हम आईटीसी की बात करें तो यहाँ पे भी काफ़ी अच्छी हमें ग्रोथ देखने को मिली है। आईटीसी के सिगरेट बिजनेस जहां पे सबसे ज़्यादा कंपनी का रेवेन्यू जनरेट होता है, वहां से कंपनी का जो वॉल्यूम ग्रोथ रहा है वो लगभग सिक्सटीन परसेंटेज का निकल के आया है, जो कि एस्टिमेट से भी काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पे एचयूएल की बात करें तो एचयूएल में भी मार्केट यही एस्टिमेट कर रहा था कि चार से पाँच परसेंटेज का वॉल्यूम ग्रोथ रहेगा, जो कि काफ़ी बेहतरीन है। तो साथियों आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको किस कंपनी के रिजल्ट अच्छे लगे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हो, और इनमें से कौन सा स्टॉक आपके पोर्टफोलियो में है चाहे तो वो भी आप शेयर कर सकते हैं। अगर आपको ये कंटेंट यूजफुल लगा हो, नॉलेजेबल लगा हो, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। Do not forget to subscribe our channel. Thanks for watching the video.